दोस्तों आज मैं आपके लिए बिल्कुल नई हीरो HF Deluxe लेकर आया हूँ जिसमें कुछ नई अपडेट हुई है जिनके बारे मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ जैसे की इसमें प्राइस में कितना बदला हुआ है और इसमें नई फीचर्स आपको क्या मिल रहे हैं पूरा डेटियल में मैं आपको हीरो HF Deluxe 2022 लाश्ट या फिर 2023 के बारे में बताने वाला हूँ शुरुआत करते हैं सबसे पहले फ्रंट से उससे पहले मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को ज़रू दबाएं क्योंकि हम बाइक और स्कूटर सम्मंदी जानकारी लेकर आते रहते हैं तो ये है नई हीरो HF Deluxe जिसमें अब आपको ब्लैक कलर पर ये नए स्टीकर देखने को मिलेंगे इस से पहले ये गोल्डेन एडिसन नहीं आता था इस बाइक में लेकिन अब आपको 2022 के लाश्ट य आप देखेंगे ब्लैक कलर पर ये गोल्डेन एडिसन जिसमें आपको यहां पर आप देखेंगे थोड़ा सा ओरेंज कलर भी मिल रहा है तो जिसमें आप देखेंगे पूरा इंजन ब्लैक है ये आल ब्लैक है और उसके साथ साथ आपको गोल्डेन एडिसन इसमें अब प्रिमत में आती है और आप देखेंगे ये नए ग्राफिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं साइड पैनल पर आप देखेंगे HF дел universe इसलिक्स लिखा हुआ है और ये golden edition इस पे भी बना हुआ है और वही की SV आपको इसके sit Hero HF Deluxe BS6 का Golden Edition तो इसमें जैसे ब्लैक कलर पर जब ये पूरी बाइक आल ब्लैक है और उसके साथ साथ जैसे इसके सौकर बॉटम आपको क्रोम में मिल रहे हैं मतलब की सिल्वर में मिल रहे हैं और उसके साथ साथ ये गोल्डेन कलर के एडिसन ये आपको ज्यादा पसंद आए इधर आप देखेंगे तो वही स्टीकर आपको मिल जाएंगे तो अगर हम अपडेट की बात करें दोस्तों तो इनका जो सेलफ स्टार्ट वाला मौडल रहे उसमें आपको ये नया कलर जो सेलफ स्टार्ट और ब्लैक कलर के साथ आती थी Protect mental बाकि मैं आपको दिखाना चाह कि मतब बैट्री कनेक्शन नहीं हुआ है और कोई ज़रूरत भी नहीं क्योंकि इसमें कोई डिश्टल मीटर तो मिलता नहीं है यहाँ पर आपको जैसे यह आपको मिल जाता है भाई साइड इस्टेंड का टॉप स्विच और लाइट यहाँ पर आपको मिलता है इंजन चेक लाइट नूटल और हाई बीम और फ्यूल मीटर और ओडो मीटर इतनी चीजे मिलती है मोबाइल चार्जिंग की सुविधा नहीं मिलती है बाई क्योंकि यह कम कीमत में आती है और यहा अगर मैं टायर दिखा हूं तो सेट का सेक्यूरा जूम 278 का इसमें आपको देख लेते हैं ट्यूब वाला टायर मिल जाता है कि इसमें ट्यूबलस तो कहीं लिखा नहीं है और अगर हम पीछे की बात करें भाई तो 130 mm की ड्रम ब्रेक मिलती है यहां पर आप देखेंगे 278 पर इसमें ट्यूबलस ट्यूब लें यह है यह यहां से इसको अड्जेस्ट कर सकते हैं तो अगर देखा जाए तो जैसे कम कीमत में ही यह अपको बहुत सारे features जैसे की पहली बास तो good looking होनी चाहिए भले ही कमकी में तो मिल रही है लेकिन good looking होनी चाहिए उसके sticker अच्छे होने चाहिए क्योंकि जिनके पास budget कम है उनको भी तो अच्छी चीज मिलनी चाहिए तो यहां पर आपको नए color देखने को मिल जा रहे हैं अगर मैं इसके price की बा और उपर आपको golden edition में 79,000 मतलब 89,000 रुपए में मिल जाएगी अगर हम mileage की बात करें तो लगभग इसमें आपको 70 प्लस mileage मिल जाएगी अगर आप सही चलाएंगे तो 70 तक mileage इस bike में आपको मिल जाएगी और इसमें आपको chain cover यहां पर मिलती है वो भी आप इसमें fiber की chain cover आत सिंगल स्लेंडर एयर कूल इंजिन मिलता है जिसमें आपको 7.1 canvhp की power मिलती है 8,000 रुपए मपर 8.5 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है 6,000 रुपए मपर सीठ हाइट है इसकी 805 mm ground clearance है 165 mm वजन है 109 kg petrol tank इसमें 9.6 लीटर का लगाया गया है और अगर हम जैसे इसके dimension को थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ बाकी टैर के बारे मैंने आपको बता ही दिया है इसकी seat height है 805 mm ground clearance 165 mm 1235 mm इसका build base है तो दोस्तों आपको ये नई हीरो HF Deluxe कैसी लगी अपनी राय कमेंट सेक्षन में जरूर दें वीडियो गर आपको पसंद आई हो जैसे अभी इसकी silencer की प्लेट नहीं लगी है वो भी लग जाएगी जब यह बाइक आप खरीदेंगे तयार होने लेगी तो इसमें वहां पर भी लगेगी silencer पर यहां पर और यहां पर भी एक प्लेट लगेगी तो भाई बाइक के बारे में आप अपनी राय जरूर दें वीडियो गर आपको बाइक खरिते हैं तो आप उसको प्रोटक्ट रखने के लिए पॉलिस और सेंपू मंगवाएं मीसो फिलिपकाट अमेजन पर मिल रहे हैं मीसो पर मंगवाएंगे तो आपका ज्यादा फायदा होगा तो अमारी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यबाद